नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों बहुत ही अच्छी खबर आ चुकी है, खास करके Mechanical वालों के लिए। यहां पर हिंदुस्तान, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं HPCL, दोस्तों इसमें रिक्रूटमेंट निकल चुकी है टेक्नीशियंस के लिए। जी हाँ दोस्तों, टेक्नीशियंस के लिए, जिसमें कि डिप्लोमा, Mechanical, Electrical, केमिकल सभी लोग एलिजिबल्स हैं। तो बस आपको वीडियो को ध्यान से देखना है और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिएगा। देखिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको सारी जानकारी मिलेगी। तो देखिए सबसे पहले डेट जान लीजिए कि 22/4/2022 से लेके 21/5/2022 तक के आप एप्लीकेशन को फिल कर सकते हैं ऑनलाइन। आपको फिल करने के लिए आपको हिंदुस्तान पेट्रोलियम डॉट कॉम के कैरियर पेज पे आपको जाना होगा, वहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। बस आपको ध्यान से आपको वेबसाइट को देखना होगा। अब देखिए वैकेंसी कितनी है, तो सबसे पहले है ऑपरेशंस टेक्नीशियन की, जिसमें कि डिप्लोमा इन केमिकल मांगा गया है, डिप्लोमा इन केमिकल मांगा गया है। और यहाँ पर इसमें, इसमें 94 वैकेंसी है, 94 वैकेंसी है डिप्लोमा इन केमिकल इंजीनियरिंग के लिए। उसका देखिए बॉयलर टेक्नीशियंस के लिए डिप्लोमा इन Mechanical इंजीनियरिंग। अब देखिए डिजायरेबल रखी गई है, डिजायरेबल में आपको जो है आपको पास है तब भी सही, नहीं है तब भी सही, जिसमें कि first class boiler attendant competency certificate मांगी गई है। कुल मिलाकर 18 वैकेंसी इसमें है। उसके बाद देखिए Mechanical maintenance, sir maintenance technician Mechanical का डिप्लोमा इन Mechanical इंजीनियरिंग मांगी है, कुल मिलाकर इसमें 14 वैकेंसी है। उसका देखिए मेंटेनेंस टेक्नीशियन Electrical का डिप्लोमा मांगा है, Electrical में कुल मिलाकर 17 वैकेंसी है। उसका देखिए मेंटेनेंस टेक्नीशियन इंस्ट्रूमेंटेशन, जिसमें डिप्लोमा मांगा गया है, इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग, इंस्ट्रूमेंटेशन कंट्रोल और instrumentation and electronics, electronics and communication, electronics and telecommunications, कुल मिलाकर इसमें 9 वैकेंसी है। Lab analyst BSc math physics and chemistry with 60% marks होना चाहिए इन केमिस्ट्री और एमएससी केमिस्ट्री फर्स्ट क्लास 60 पर 16 वैकेंसी है। Junior fire and safety inspector के लिए यहाँ पर देखिए 18 वैकेंसी है, जिसमें साइंस ग्रेजुएट और हैवी मोटर व्हीकल लाइसेंस होना चाहिए। तो देखिए टोटल वैकेंसी तो आपको यहाँ पर मैंने बता दिया है। अब देखिए यहाँ पर और कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि यहाँ पर आपको जान लेनी होगी, किस तरह से आपको काम करना होगा। तो इस तरह से रिस्पॉन्सिबिलिटी वगैरह सब कुछ बता दी गई है लैब एनालिस्ट की। एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस आपको देखिए मिनिमम एज लिमिट यहाँ होनी चाहिए 1/4/2022 तक के, यहाँ पर आपको 18 साल और मैक्सिमम होना चाहिए 25 साल, यानी कि 18 से 25 साल के कैंडिडेट भर सकते हैं। और इसके अलावा आपको एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगी जो कि गवर्नमेंट के अनुसार दी जाती है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए सिलेक्शन मेथोडोलॉजी क्या है, तो कैंडिडेट फुलफिलिंग ऑल द जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, तो आपको यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देना होगा, जिसमें कि general aptitude test and technical professional knowledge होगा। और यहाँ पर 22 सिटी पे होगा, जो कि आपको यहाँ पर reserve the right to cancel और एट द सेंटर कैंडिडेट में कॉल कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, तो यहाँ पर आपको बुलाया जाएगा। तो इसको थोड़ा सा उसके बाद जो है इसमें होंगे, उसके बाद आपको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा जो कि क्वालिफाइंग नेचर का होगा। कैंडिडेट क्वालिफाइंग स्किल टेस्ट, तो उनको जो है प्री एम्प्लॉयमेंट मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा। उसके बाद आपको पूरा यानी कि सीबीटी के आधार पे ही होगा। उसके बाद देखिए फिजिकल मेडिकल, यहाँ पर फिजिकल और मेडिकल टेस्ट होगा, तो इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए सैलरी कितना दी जाएगी, तो पचपन हज़ार के आसपास यहाँ पर आपको दी जाएगी, ये भी आपको ध्यान रखना है। पे स्केल छब्बीस हज़ार से लेकर छिहत्तर हज़ार तक के है। उसके अलावा एच आर ए जो भी और अलाउंसेस है दी जाएगी। अप्लाई करने के लिए आपको हिंदुस्तान पेट्रोलियम डॉट कॉम के करियर पेज पे आपके जाना है और यहाँ पर बाईस चार से लेके एक इक्कीस पाँच तक अप्लाई कर सकते हैं। जो भी मांगी जाएगी आपको देना होगा। यहाँ पर देखिए फ़ीस आपको पाँच सौ नब्बे रुपया रखी गई है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिए। Plus payment gateway charge if any, इसमें अठारह परसेंट जो है जी एस टी इंक्लूड है। S C S T P W D candidate को कोई फीस देने की ज़रूरत नहीं है। पेमेंट आप ऑनलाइन मोड में कर सकते हैं। बस उसका देखिए general instruction all over Indian student जो है अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते उनके पास एक चार दो हज़ार बाईस तक के ऑल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है फुलफिल कर रहे हों। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर जो है जो भी कुछ और होंगे तो आपको सारी जानकारी यहाँ पर मैं देते रहूँगा। बस आपको क्या करना है, इसको अच्छे से पढ़ लेना है, उसके बाद यहाँ पर आपको फिल ही करना है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आपको देखिए और सारी जो जानकारी है वो आपको मैं देते रहूँगा। और देखिए यहाँ पर कुछ और क्वेरीज है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, और यहाँ पर ऑफिशियल भी पूछ सकते हैं। तो बस यहाँ पर जितनी भी जानकारी थी सब कुछ मैंने दे दिया है। तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। सो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही।